हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Creative Pattern Master पे। आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आप कोट की स्लीव किस तरह से कट कर सकते हैं, डमी साइज कोट की स्लीव किस तरह से कट कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो उसको ज़रूर देख लीजिएगा, उसमें हमने बताया कि ये स्लीव आप बेसिक स्लीव किस तरह से कट कर सकते हैं। और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कोट की स्लीव आप इस स्लीव से किस तरह से कट कर सकते हैं। तो अगर आप दोनों वीडियो देख लेंगे तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने ये बेसिक स्लीव बना ली थी पिछली वीडियो में। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें इन दोनों के बीच में एक मार्क करना है। इन दोनों के बीच में एक मार्क करना है, इन दोनों मार्जिन के बीच में भी एक मार्क करना है। टेन इंच है ये, five inch, two point five inch, two point five inch. मैंने ये मार्क कर लिया है। अब मैं इस सीधी लाइन को ड्रॉ कर दूंगा। इस तरह से मार्क करके हमें लाइंस ड्रॉ कर लेनी है। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिएगा। लेडीज़ गारमेंट से रिलेटेड और Pattern Making से रिलेटेड वीडियोस मैं लाता रहता हूँ, जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। और दोस्तों, अगर आपने इस स्लीव को कट करने की वीडियो नहीं देखी तो हमारे चैनल पर जाके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को भी ज़रूर देख लीजिएगा। इस बाजू में अभी कहीं पे मार्जिन नहीं है, स्लीव में कहीं पे मार्जिन नहीं है, मार्जिन हमें अलग से ऐड करना होगा इसमें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने ये सारी लाइन ड्रॉ कर ली है। अब हमें क्या करना है, इसको इन दोनों के बीच में एक पॉइंट लगाना है। इस पॉइंट को लगाने के बाद ये लाइन ड्रॉ कर देनी है इतनी। और अब आपको इस लाइन पे इसको तोड़ना है, यहाँ पे लाना है।
यहाँ पे लाने के बाद इसके साथ साथ एक मार्क कर देना है आपको इस तरह से। इस मार्क को करने के बाद हमने जो अभी मार्क लगाया एक, ये पॉइंट भी आपको यहाँ लगा लेना है। इसी तरह से आपको इस साइड का भी स्लीव लेके आना है और आपको ये मार्क कर देना है। इधर आपको ये निशान लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये मैंने फ्रंट के लिए निशान लगाया है, इससे हमें पता रहेगा कि ये फ्रंट है। ये मार्क मैंने जो किया है थोड़ा सा पीछे हो गया है। ये मार्क हमारा इसके साथ साथ होना चाहिए था। अब हमें क्या करना है दोस्तों, ये जो हमने मार्क लगाया है इस मार्क को लगाने के बाद यहाँ से हमें एक इंच इधर मार्क करना है और यहाँ से हमें पॉइंट सेवन फाइव इंच, पौना इंच मार्क करना है और यहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है और यहाँ से एक सीधी लाइन यहाँ ड्रॉ कर देनी है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ये मार्क किया है और इसके बाद मुझे एक लाइन, जैसे कि मैंने इस पॉइंट से यहाँ एक इंच लिया था उसी तरह से मुझे यहाँ पे भी वन इंच लेना है और पॉइंट सेवन फाइव इंच यहाँ लेना है और ये लाइन भी सीधी ड्रॉ कर देनी है मुझे और इस लाइन को मुझे इस पॉइंट पे मिलाना है। तो देख सकते हैं मैंने ये सारी मार्किंग कर दी है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं जो मैंने मार्किंग की है इसको बाहर निकालूंगा। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये Coat की स्लीव किस तरह से बनेगी। तो मैं आपके सामने इसको कट कर रहा हूँ।
दोस्तों अगर आपने दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके भी जाइएगा। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखिएगा और हमारे चैनल पे बनी हुई और वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी उन वीडियोस से। और अगर आप हमें कुछ कहना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ये कट कर लिया है। अब मैं इसको दूसरे पेपर पे कॉपी करूँगा। इसको हमें इस तरह से रखना है यहाँ पे, और हम चाहें तो अब इसमें हम मार्जिन भी ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें इसको यहाँ पे रखना है और एक मार्क करना है, जैसे जैसे इसमें मार्क हुआ है उस तरह से। पहले हम उस जगह पे मार्क करेंगे, उसके बाद हम देखेंगे मार्जिन हमें देना है या नहीं देना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसको मार्क कर लिया है। अब मैं इसमें थोड़ी सी शेप इसकी ठीक कर दूंगा, जैसे कि हमें यहाँ पे इसकी शेप ठीक करनी है। अब दोस्तों यहाँ पर भी हम इसकी शेप को थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं, क्योंकि हमने स्ट्रेट लाइन ड्रॉ की थी सारी, तो हल्का सा हम इसको राउंड कर देते हैं, शेप दे देते हैं हल्की सी, जिससे कि ये देखने में अच्छी लगे। तो यहाँ से यहाँ तक पहले हम एक शेप देंगे थोड़ी सी, इसको कट कर देंगे। उसी तरह से यहाँ से यहाँ पे शेप देंगे, इसको कट कर देंगे। और इसी तरह से हमें इसके बाहर शेप देनी है। उसी तरह से यहाँ पर भी हमें तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसको शेप भी दे दिया है। अब हमें अगर इसमें मार्जिन ऐड करना होगा तो वो हम अभी कर देंगे। अब दोस्तों जैसा कि आपने देखा मैंने इससे इसको ड्रॉ कर लिया है। अब इसी पैटर्न से हम ये जो हमारी स्लीव है ये बैक की है और फ्रंट का अब हिस्सा निकालेंगे अब इसमें से। तो जो मैंने ये मार्क किया था इस पर हम इसकी कटिंग कर देंगे। इसको हम हटा देंगे। ये जो हमारा निकल के आया है ये हमारा फ्रंट का है, जो इसके साथ इस तरह से जुड़ जाएगा इस जगह पे, यहाँ से ऐसे जुड़ जाएगा ये। तो हम इसको पलट कर ही ड्रॉ करेंगे। इस तरह से रखा हमने इसको, यहाँ स्केल रखा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने इसकी मार्किंग कर ली है और अब उसी तरह से मैं इसकी शेप दूंगा जैसे मैंने इधर दी थी। तो आप देख सकते हैं मैंने इसकी मार्किंग कर दी है। जिस पे मैंने कट लगाया वो निशान सही नहीं है। ये हमारी कोट की स्लीव ड्रॉ हो गई है। अब हम इसमें मार्जिन ऐड करना चाहें तो मार्जिन भी हम ऐड कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको जितना भी मार्जिन लेना हो आप अपने हिसाब से ड्राइंग कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं वन सेंटीमीटर का मार्जिन ले रहा हूँ, तीन सूत का।
दोस्तों मैंने ये मार्जिन का मार्क आपको लगा के दिखाया है। आपको अगर मार्जिन चाहिए तो आप मार्जिन लेकर के इस तरह से कटिंग कर सकते हैं, बट मैं अभी इसका मार्जिन कट कर रहा हूँ। मैं रेडी स्लीव कट करूँगा। दोस्तों आप देख सकते हैं ये Coat की स्लीव की शेप, मैंने मार्जिन सारा कट कर दिया है, मैंने कोई मार्जिन रखा नहीं है अभी। यहाँ से जॉइंट करेंगे इसको, ये बराबर आएगा, तो ये इस तरह से हो जाएगी। अब आप इसकी ग्रेन लाइन का मार्क करना चाहते हैं तो इससे कर सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं आप, हमने इस पैटर्न से ही इसको बनाया था। तो यहाँ पे एक पॉइंट लगाएंगे और एक पॉइंट यहाँ पे हम लगा देंगे। इस पॉइंट को लगाने के बाद हम इसकी ग्रेन लाइन का मार्क कर देते हैं, ताकि हम जब इसकी कटिंग करेंगे तो सीधा हमें कैसे लेना है वो हमें पता रहे। ठीक इसी तरह से मैं इसमें भी लगा देता हूँ। तो ग्रीन लाइन का मार्क हो चुका है। तो इस तरह से ये स्लीव हमारी कट हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर करना ना भूलें, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो आप मिस ना कर सकें।